नमस्कार, आप देख रहे हैं विंध्य भारत और आपके साथ मैं हूं अजिता। रीवा का जिला अस्पताल दिन प्रतिदिन नई ऊंचाइयों को छूता जा रहा है। रीवा का प्रशासनिक अमला जिला अस्पताल के लिए रोज नई सौगात लेकर आ रहा है। जी हां, नई सौगात के रूप में एक बार फिर अपने बिस्तर की संख्या में 100 का इजाफा करने जा रहा है। इस बारे में हमारी टीम ने सिविल सर्जन केपी गुप्ता से बात की। आइए आपको सुनाते हैं उनका क्या कहना है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं विंध्य भारत। मैं जावेद अंसारी राजेश विश्वकर्मा के साथ मैं मौजूद हूँ जिला अस्पताल में। जिला अस्पताल जिस तरीके से आगे बढ़ रहा है ये अपने आप में काफ़ी बड़ी बात है। लगातार यहाँ पर नई नई चीज़ें आ रही हैं। सुपर अस्पताल आने के बाद ऐसा लगा था कि शायद रीवा में स्वास्थ्य सुविधाएं का अब जिला अस्पताल में उतना विकास नहीं होगा जितना ज़रूरी था, लेकिन एक नई योजना फिर आ गई है। सौ बिस्तरों का एक अस्पताल यहाँ पर और बनने जा रहा, एक मंजिल और बनेगी, तमाम तरीके की नई ओपीडी भी बनना है। इन सारी बातों के लिए हमारे साथ डॉक्टर केपी गुप्ता जी मौजूद हैं। यहाँ पर आप सिविल सर्जन हैं। आज हम बात इन्हीं से करेंगे, क्या है योजना। पहले तो ये बताइए हमारे दर्शकों को कि अभी आपके पास कितनी बेड है और जो ये जो नई योजनाएं आई उसके बाद क्या स्थिति होगी। छोड़ दीजिए इसको।
आ, हमारा जो जिला अस्पताल कुशाभाऊ ठाकरे जिला चिकित्सालय रीवा है वो शासन द्वारा हंड्रेड बेडेड संचालित किया जा रहा है। पर वर्तमान में हम लोग जो कार्य रूप में देखें तो 219 बेड हमारे यहाँ संचालित हैं जो कार्य रूप में हैं। तो इस प्रकार हमें तो अतिरिक्त हंड्रेड बेडेड की बेड की आवश्यकता, बल्कि 300 बिस्तर के भावी योजनाओं को देखते हुए 300 बिस्तर अस्पताल की आवश्यकता है। मध्य प्रदेश शासन द्वारा अभी पिछले महीने कुशाभाऊ ठाकरे जिला चिकित्सालय का 100 बेडेड और बढ़ाने के लिए साढ़े सात करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए हैं, जिसका आज ये कार्य पीआईओ रीवा को सौंपा गया है और पीआईओ द्वारा स्थल का निरीक्षण करने आज आए हुए हैं और हम उनको स्थल का निरीक्षण करा रहे हैं कहाँ पर ये उपयुक्त होगा बनना। तो पीआईओ द्वारा दो प्रकार के जगह देखी गई है। एक तो हमारा जो गायनी विंग है उसके ऊपर तीसरी मंजिल और उसके ऊपर चौथी मंजिल बनने का एक ऑप्शन वो है, और दूसरा हमारे पास खाली जगह हमारी जो लॉन्ड्री और क्वार्टर बने हुए हैं अभी अस्पताल के, उसके बीच में।
डॉक्टर साहब मैं रोकूंगा। जैसा कि मैं ऊपरी छत पे मौजूद हूँ, जिला अस्पताल की ये ऊपरी छत है। डॉक्टर साहब, ये जो पीछे जगह दिख रही है, ये अभी बीच में खाली मैदान और कुछ यहाँ पर क्वार्टर्स दिख रहे हैं, इन क्वार्टरों को भी तोड़ के क्या कुछ योजना आप लेके आए हैं, जरा वो बताइए।
जी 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 जी। इनमें माननीय हमारे जो कलेक्टर साहब थे टी इलैया राजा जी, जो अभी जिनका जबलपुर स्थानांतरण हो गया है, उन्होंने अपने जिला अस्पताल को मॉड्यूलर ओपीडी बनाने के लिए साढ़े तेरह करोड़ रुपए री रेजिडेंसिफिकेशन योजना के तहत स्वीकृत कराया है, जो वो योजना भी प्रस्तावित है और उस योजना पर भी आर्किटेक्चर द्वारा काम किया जा रहा है, जो आर्किटेक्चर भोपाल के लिए स्वीकृत हेतु गई हुई है।
डॉक्टर साहब, ये मॉड्यूलर ओपीडी बनने के बाद किस तरीके की स्वास्थ्य सुविधाएं बढ़ जाएंगी?
ये तो हमारे पास लगभग जितने प्रकार के हम ओपीडी में मरीज देखते हैं और सभी विभाग संचालित हैं, वो हमारे यहाँ मॉडुलर ओपीडी बनने पर सभी विभाग संचालित हो जाएंगे और हमारे यहाँ सब प्रकार की जांचें, जो सुविधाएं सोनोग्राफी, सीटी स्कैन लगी गया है और जो पैथोलॉजी में हमारे निन्यानवे प्रकार की जांचें जो कहीं भी किसी भी सुपर स्पेशलिटी में, इवन संजय गांधी अस्पताल में नहीं हो रही, वहाँ से लोग आते हैं, हमारे यहाँ जांच होती हैं। और इस खासकर तैंतीस प्रकार की विशेष हार्मोनल जांचें हैं जो केवल हमारे यहाँ ही हो पा रही हैं, तो वो सब पेशेंट हमारे यहाँ आ रहे हैं। तो निकट भविष्य में हम आम जनता को बहुत बड़ी सुविधा स्वास्थ्य के क्षेत्र में प्रदान करने वाले हैं।
आम जनता को हम स्वास्थ्य के क्षेत्र में बड़ी सुविधा प्रदान करने जा रहे हैं। मैं अपने दर्शकों को एक बार फिर से दिखाना चाहूँगा, दूर आप अपने टीवी स्क्रीन पर जो बिल्डिंग अभी देख पा रहे हैं, इसी बिल्डिंग पर मॉड्यूलर ओपीडी बनने जा रहा है। मॉड्यूलर ओपीडी बनने के बाद ये कहा जा सकता है कि स्वास्थ्य के क्षेत्र में जितना विकास जिला अस्पताल का होगा वो अपने आप में पर्याप्त है। फिलहाल एक बात मैं अपने दर्शकों को और बता दूं, जो अभी-अभी डॉक्टर के पी गुप्ता से बातचीत करने के बाद मुझे पता चली, वो ये थी कि जो यहाँ जांचें हो रही हैं, जिस तरीके की जांचें हो रही हैं, ख़ास तौर से चाहे वो खून की जांच हो, चाहे और भी किसी शरीर में किसी भी तरीके की जांच हो, सुपर अस्पताल से मरीज इस अस्पताल में आ रहे हैं। अपने आप में काफ़ी बड़ी बात इस जिला अस्पताल की, शायद आज की तारीख की सबसे बड़ी उपलब्धि यही है। हम जिला अस्पताल पर जो भी काम होंगे, जिस तरीके से यहाँ पर सुविधाएं बढ़ेंगी, हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। तब तक अपने मेज़बान जावेद अंसारी को राजेश विश्वकर्मा के साथ दीजिए इजाज़त, तो देखते रहिए विंध्य भारत।